Pranipaat, Meri Video में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, क्या आप में से कोई सोच रहे हो आर्ट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, लेकिन आपको पता नहीं है कौन से आर्ट कॉलेज में एडमिशन ले, तो आज इस वीडियो का आप ज़रूर पूरा देखिए। मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ वेस्ट बंगाल के टॉप थ्री गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के आर्ट कॉलेज और उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन भी करूँगी, तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग नए हो मेरे चैनल पर तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। So let's start. So guys, आप में से बहुत लोग मुझे यूट्यूब पर या फिर इंस्टाग्राम, फेसबुक पर काफ़ी बार पूछते रहते हैं कि वेस्ट बंगाल के अंडर जो बड़े बड़े आर्ट कॉलेज होते हैं या फिर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के आर्ट कॉलेज कौन से हैं या फिर Top art colleges कौन से हैं वेस्ट बंगाल में। मैं आज आपको यहाँ पर बताऊंगी top three art college West Bengal के, वो भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के अंडर, जो कि काफ़ी फेमस और बड़े आर्ट कॉलेज है। और इसके साथ मैं आपको उस आर्ट कॉलेज में कितने कितने डिपार्टमेंट है वो भी बताऊंगी और वो आर्ट कॉलेज कहाँ पर है, मतलब जो लोकेशन है वो भी आपको बताऊंगी। So guys, top three art college में से सबसे पहले बात करें नंबर वन की, जो है government college of art and craft Kolkata. ये कॉलेज है कोलकाता के पार्क स्ट्रीट एरिया में, नेशनल म्यूजियम के ठीक साइड में। गाइज, आप में से शायद काफ़ी लोगों को पता होगा मैं इसी कॉलेज की स्टूडेंट हूँ। तो ये जो Govt Art College है इसका यूनिवर्सिटी है कलकत्ता यूनिवर्सिटी। आप में से बहुत लोगों को ये कन्फ्यूजन होती है, लेकिन ये बिल्कुल कलकत्ता यूनिवर्सिटी के अंडर है। आपके जो भी एग्जामिनेशन होते हैं सब कलकत्ता यूनिवर्सिटी के अंडर ही होती है। सो गाइज, अभी बात करें Govt Art College में कितने कितने डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पर बीएफए और एमएफए दोनों ही डिग्री है। तो बीएफए में यहाँ पर है टोटल सेवन डिपार्टमेंट और एमएफए में है टोटल एट डिपार्टमेंट। तो बीएफए यानी कि bachelor of fine arts degree के लिए सेवन डिपार्टमेंट है, वो है पेंटिंग के दो डिपार्टमेंट है, painting Indian style, painting in western style, दोनों ही अलग डिपार्टमेंट है। इसके बाद आती है sculpture, textile design, design wood and leather, graphics design या फिर अप्लाइड आर्ट, और है सेरामिक्स एंड पॉटरी। तो अगर आप लोग चाहो तो इनमें से कोई भी एक डिपार्टमेंट चूज़ कर सकते हो और उस पर अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट बात करें एमएफए की, यानी कि मास्टर्स ऑफ फाइन आर्ट्स की। तो जो सात डिपार्टमेंट के नाम मैंने बीएफए के लिए बताया, वही सेम डिपार्टमेंट यहाँ पर एमएफए में भी है। उसके साथ एक और डिपार्टमेंट है जो कि है प्रिंट मेकिंग। सो गाइज, अभी बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में जो कि है फ़ी स्ट्रक्चर। तो Govt Art College में आपके बीएफए के लिए पर ईयर जो फीस होती है वो होती है लगभग टू थाउजेंड से टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक। यहाँ पर जो भी मैं फ़ीस के बारे में बता रही हूँ वो एक अप्रॉक्सीमेटली आइडिया है। यहाँ पर मैं एग्जैक्टली कोई फ़ीस स्ट्रक्चर नहीं बता रही हूँ, तो आप इसको एक अप्रॉक्सीमेट मान के चलिए। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो कि है एज लिमिट, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कितने टाइम तक एज लिमिट रहती है आर्ट कॉलेज की। तो Govt Art College की जो एज लिमिट है वो है ट्वेंटी टू प्लस, यानी कि ट्वेंटी थ्री ईयर्स के अंडर होना चाहिए। ट्वेंटी टू प्लस तक ही आप अप्लाई कर सकते हो। आपके एच एस ईयर जो भी हो उस पर फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपकी एज ट्वेंटी टू प्लस या उससे कम है तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हो।
सो गाइज़, अभी बात करते हैं नंबर टू के बारे में, जो कि है Viswavarati university. इस आर्ट कॉलेज की लोकेशन है बीरभूम डिस्ट्रिक्ट, शांति निकेतन, बोलपुर एरिया। तो बीएफए में इस कॉलेज में टोटल पाँच डिपार्टमेंट है, जो है painting, sculpture, textile design, ceramic design और ग्राफिक आर्ट यानी कि प्रिंट मेकिंग। इसके साथ दो और डिपार्टमेंट है जो कि है म्यूरल और हिस्ट्री ऑफ आर्ट। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ग्राफिक्स डिज़ाइन डिपार्टमेंट और ग्राफिक आर्ट डिपार्टमेंट ये दोनों बिल्कुल अलग होते हैं। हालांकि मैंने इससे पहले भी आपको बताई थी, लेकिन अभी बता देती हूँ। जो ग्राफिक आर्ट डिपार्टमेंट है वो एक्चुअल में जो प्रिंट मेकिंग होती है उसके ऊपर होती है, लेकिन जो ग्राफिक्स डिज़ाइन होती है वो बिल्कुल कंप्यूटर ग्राफिक्स के जो आर्ट वर्क होते हैं उसके ऊपर होती है। तो यहाँ पर जो मैं डिपार्टमेंट की बात कर रही हूँ वो प्रिंट मेकिंग है। जब भी इन दोनों में से कोई भी आप सिलेक्ट करो आपको अच्छे से इसका ध्यान रखना पड़ेगा। सो गाइज, नेक्स्ट बात करते हैं फ़ीस स्ट्रक्चर की। वैसे गाइज, विश्व भारती के फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में मुझे उतना अच्छे से क्लियरली नहीं पता है, लेकिन जितना मैंने सुना है या फिर इंटरनेट पे देखिए उस हिसाब से पर ईयर यहाँ पर आपके three to four thousand rupees fee लगते हैं। लेकिन ये बिल्कुल मैं अप्रॉक्सीमेट एक फ़ी बता रही हूँ आपको, इससे ज़्यादा भी हो सकता है या फिर इससे कम भी हो सकता है, इसको आप अच्छे से रिसर्च कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो कि है एज लिमिट। वैसे इस कॉलेज में भी एज लिमिट वही ट्वेंटी टू या फिर ट्वेंटी थ्री तक ही होती है, उससे ज़्यादा नहीं होती है। वैसे मैंने अलग से इस कॉलेज के जो यूनिवर्सिटी है उसके बारे में आपको नहीं बताई है, क्योंकि आपको नाम से ही पता चल गया होगा। इस कॉलेज की जो यूनिवर्सिटी है वो है Visva Bharati university. So guys, next बात करें नंबर थ्री की, जो कि है Rabindra Bharati university. तो इसके नाम से भी आपको पता चल गया होगा ये जो यूनिवर्सिटी है ये है Rabindra Bharati university के अंडर। और इसका जो लोकेशन मैं आपको बताऊं ये भी कोलकाता के आसपास ही होती है, जो कि है श्याम बाजार एरिया में। सो गाइज, अभी बात करें इस कॉलेज के बीएफए में कितने डिपार्टमेंट है, तो यहाँ पर है टोटल चार department, painting, sculpture, graphics design, graphic art यानी कि प्रिंट मेकिंग। तो यहाँ पर ग्राफिक्स डिज़ाइन और ग्राफिक आर्ट दोनों ही आपको डिपार्टमेंट देखने को मिल जाते हैं, तो इसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करें इस कॉलेज के फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, तो जितने की मुझे पता है यहाँ पर per year three to four thousand rupees fees होती है लगभग, लेकिन उससे ज़्यादा भी हो सकता है, मैंने पहले भी आपको बताया है। ये सिर्फ मैं यहाँ पर आपको एक आइडिया दे रही हूँ। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें जो है एज लिमिट, तो यहाँ पर मैं एज लिमिट नहीं बोलूँगी, ईयर लिमिट होती है। मतलब आपका कोई भी एज हो लेकिन वो डिपेंड करेगा आपने कौन से साल पे एच एस पास किया है, यानी कि आप क्लास ट्वेल्व किस साल में आपने पास किया है। तो मान लीजिए अगर आपने एच एस पास किया है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, तो उसके बाद के टू ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हो। यानी कि अगर आपने टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में पास किया है तो two thousand twenty one, two thousand twenty two और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, इन तीनों साल में आप अप्लाई कर सकते हो। आपका एज कोई भी हो, आप एच एस पास करने के बाद के टू ईयर तक अप्लाई कर सकते हो। सो गाइज, ये थी Top 3 ART college के कुछ बेसिक डिटेल्स जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। इसके साथ मैं कुछ और चीज़ें मेंशन कर देना चाहूँगी, वो है इन तीनों कॉलेज में बीएफए और एमएफए दोनों ही डिग्री आपको देखने को मिल जाती है और इन तीनों आर्ट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको एच एस पास होना ही होगा। और इसके साथ एक और पॉइंट जो कि काफ़ी लोग पूछते हैं, इन आर्ट कॉलेज में एडमिशन जो प्रोसेस है वो कब स्टार्ट होती है, तो वो स्टार्ट होती है एच एस के जो रिजल्ट आउट होते हैं जिस टाइम पर, उसके बाद ही स्टार्ट होती है। जैसे कि बाकी जनरल कॉलेज जैसे B A, B com, B S C के एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होते हैं उसी टाइम पर, लगभग आपके जुलाई अगस्त महीने के समय। तो आप उसको अपडेट करते रहिए। इन तीनों आर्ट कॉलेज की वेबसाइट आपको गूगल पर देखने को मिल जाती है, आप चाहो तो वहाँ से इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और गाइज़ इसके साथ इन तीनों आर्ट कॉलेज में एडमिशन फॉर्म फिलअप करने के बाद आपके एडमिशन टेस्ट लिए जाते हैं, ये कंपलसरी होते हैं इन सारे कॉलेज में।
लेकिन गाइस जो फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में मैंने आप लोगों को बताई है इन तीनों ही आर्ट कॉलेज के, वो इनके ऑफिशियल फ़ीस होती है। लेकिन इसके अलावा आपके जो ड्राइंग और आर्ट के लिए अलग से मटेरियल्स लेने पड़ते हैं, उसका जो बजट वो अलग होती है, तो उसको आपको अलग से लेना पड़ेगा।
और इसके साथ मैं एक और डिटेल आपको बताना चाहूँगी, वो है Viswavarati university और Rabindra bharati university, इन दोनों ही आर्ट कॉलेज में जो जो डिपार्टमेंट के नाम मैंने बताए वो तो है, उसके साथ एक थ्योरी डिपार्टमेंट भी होती है जो कि है हिस्ट्री ऑफ आर्ट, जो कि आर्ट की हिस्ट्री को लेकर होती है। अगर आप लोग थियोरिटिकल हिस्ट्री ऑफ आर्ट ये सब स्टडी करने में इंटरेस्टेड हो तो आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हो। सो गाइज़ ये थी वेस्ट बंगाल के Top 3 ART COLLEGE के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। सो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। इसके बाद भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो या फिर आप कुछ भी सजेशन देना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो या फिर मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और गाइज़ अगर आप लोग नए हो मेरे चैनल पर तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ड्राइंग रिलेटेड और आर्ट रिलेटेड ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए। सो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Pranipaat.